तो दोस्तों देखिए आप लोगों के सामने तीन सेंटेंसेस है। पहला है ही वॉज़ अपसेट, वो अपसेट था। ही बिकेम अपसेट, वो अपसेट हो गया था। ही गॉट अपसेट, वो अपसेट हो गया था। तो इन तीनों सेंटेंसेस में अंतर क्या है, मतलब कि Get, Become और Be में अंतर क्या है। और देखिए ये जो सेंटेंस है उसकी बाइक सप्ताह में एक बार धुलती है, मतलब धोई जाती है। तो हम इसे बनाते हैं his bike is washed once a week, या फिर हम कहें his bike gets washed once a week. Gets का यूज करें या फिर इज का। तो ये सभी कुछ इस वीडियो में आप लोग जानने वाले हैं बिल्कुल आसान तरीके से। तो मैं हूं अनिल कुमार और आप लोग देख रहे हैं daily english for all. तो आइए इस वीडियो को शुरू कर देते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैं आप लोग को बताऊं Become प्लस adjective, मतलब कि Become का जब भी यूज करते हैं तो ये फॉर्मली हम यूज करते हैं, मतलब कि औपचारिक तौर पर। इसमें चेंज इन स्टेट, मतलब कि अवस्था में बदलाव होता है, तब हम Become प्लस adjective का यूज करते हैं। और जब हम Get प्लस adjective का यूज करते हैं तो ये इनफॉर्मल होता है, मतलब कि spoken english में हम बोलते हैं यार दोस्तों से, जो सबसे ज्यादा बोला जाता है Get प्लस adjective, ठीक है। ये भी चेंज इन स्टेट होता है, मतलब अवस्था में परिवर्तन होता है। अभी मैं आपको बताऊंगा किस प्रकार से। हम Become प्लस noun का प्रयोग कुछ बनने के लिए करते हैं, जैसे चेंज इन स्टेट, स्टेट में बदलाव होगा, जैसे Become an actor, an engineer, Become a doctor etcetera. जैसे कि एग्जाम्पल है she will Become a doctor, वो एक डॉक्टर बनेगी। तो यहाँ पर देखिए Become का यूज किया हमने, मतलब कि वो अभी डॉक्टर नहीं है लेकिन बनेगी, ठीक है, तब हम Become का यूज कर रहे हैं noun के साथ ही। अब देखिए जब हम Be प्लस noun का यूज करते हैं तो यहाँ पर स्टेट में कोई बदलाव नहीं आता, मतलब कि अवस्था में कोई भी बदलाव नहीं आता। जैसे कि अगर हम कहते हैं Be एन एक्टर या an engineer, be a doctor etcetera, जैसे एग्जाम्पल है वो एक डॉक्टर होगी, तब हम बोलते हैं she will be a doctor. यहाँ पर देखिए हमने Be का यूज किया, ना कि Become का। वो एक डॉक्टर होगी, यहाँ पर कोई बदलाव नहीं हो रहा है स्टेट में, मतलब अवस्था में कोई भी चेंज नहीं है, वो एक डॉक्टर होगी, हम सीधा भविष्यवाणी कर रहे हैं फ्यूचर की, ठीक है। जबकि अगर हम बोलते हैं she will Become a doctor, वो एक डॉक्टर बनेगी, मतलब कि अभी डॉक्टर नहीं है लेकिन भविष्य में बनेगी, ठीक है। जब हम बोलते हैं she will be a doctor, वो एक डॉक्टर होगी भविष्य में, चाहे अभी हो चाहे ना हो, लेकिन भविष्य में होगी, हम ऐसी, हम ऐसी कल्पना कर रहे हैं फ्यूचर की। ओके, तो इतना क्लियर हुआ Be और Become में। अभी अभी देखिए, अभी आप लोगों को बहुत चीजें देखनी है। देखिए वो एक डॉक्टर हो सकती है, तो she may be a doctor, यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, वो एक डॉक्टर हो सकती है, मे बी, ठीक है। यहाँ पर भी स्टेट पे कोई बदलाव नहीं है, हम, हम प्रेजेंट टाइम की पॉसिबिलिटी दिखा रहे हैं कि भाई उसने जैसे डॉक्टर जैसे कपड़े पहने वो डॉक्टर हो सकती है, ठीक है। यहाँ कोई बदलाव नहीं है, हम सीधा अपनी कल्पना बता रहे हैं, पॉसिबिलिटी बता रहे हैं कि ऐसी संभावना है कि वो डॉक्टर हो सकती है भाई, क्योंकि उसने डॉक्टर जैसे कपड़े पहने हैं, इस प्रकार से, ठीक है। अब देखिए वो डॉक्टर बन सकती है जब हम कहते हैं, अगर हम क्या, तो देखिए अगर हम कहते हैं वो डॉक्टर बन सकती है तो she can become a doctor, कि वो एक डॉक्टर बन सकती है, उसके स्टेट में बदलाव आ सकता है। यहाँ पर ये जब हम Become का यूज कर रहे हैं तो चेंज इन स्टेट, मतलब कि बदलाव आ सकता है, उसके अंदर ये एबिलिटी है उस लड़की के अंदर, सी है मतलब स्त्री की बात है, she can become a doctor, वो एक डॉक्टर बन सकती है, उसके अंदर एबिलिटी है और स्टेट पे बदलाव आएगा, मतलब कि अभी वो डॉक्टर नहीं है इस समय, तब हम Become का यूज कर रहे हैं, ठीक है। अब देखिए Be के साथ जब हम adjective का यूज करते हैं, स्टेट ऑफ बीइंग, ठीक है, नो चेंज इन स्टेट, तो कोई भी चेंज नहीं आता स्टेट में, मतलब कि अवस्था में कोई भी परिवर्तन नहीं आता है। जैसे अगर हम कहें ही गॉट टायर्ड, वो थक गया था, ही बिकेम टायर्ड, वो थक गया था, दोनों में कोई भी अंतर नहीं है। चेंज एक्शन, एक्शन चेंज हुआ कैसे, वो पहले थका हुआ नहीं था लेकिन बाद में थक गया था, ठीक है। ही गॉट टायर्ड मतलब कि पहले थका नहीं था लेकिन बाद में थक गया, और इन दोनों का ही मतलब सेम है, चाहे बिकेम का यूज करे चाहे गॉट का यूज करे। अब देखिए ही गॉट अपसेट, वो अपसेट हो गया था, और अगर हम कहें ही बिकेम अपसेट तो वो अपसेट हो गया था। पहले उसका एक्शन कैसा था, वो अपसेट नहीं था, लेकिन हमने बोला गॉट अपसेट मतलब कि वो अपसेट हो गया था बाद में, ठीक है, पहले अपसेट नहीं था लेकिन बाद में अपसेट हो गया था। इसी प्रकार से बिकेम का भी यूज हो रहा है, ठीक है। तो दोनों में कोई अंतर नहीं, बिकेम कहे चाहे गॉट कहे। अब यहाँ पर देखिए Be प्लस adjective, यहाँ पर Be क्या है, is am are was were को Be बोलते हैं, ठीक है, be form of the verb. देखिए ही इज अपसेट, वो अपसेट है, यहाँ पर नो चेंज मतलब कि कोई चेंज नहीं है प्रेजेंट के स्टेट में, वो अपसेट है, है तो है, ठीक है, यहाँ कोई बदलाव नहीं है। ही is tired, वो थक गया है, no change. He was amazed, वो मजेदार था, नो चेंज पास्ट स्टेट में, ठीक है, पास्ट की अवस्था में भी नो चेंज। यहाँ पर जब भी हम be फॉर्म का यूज कर रहे हैं, मतलब is am are was were का यूज करेंगे, तो फिर वहाँ पर कोई बदलाव नहीं होता, हम डायरेक्ट बताते हैं कि ऐसी स्थिति है, यहाँ कोई हम बदलाव की बात नहीं कर रहे। जबकि Get और Become से हम क्या कर रहे हैं, बदलाव की बात करते हैं। अब देखिए Get का यूज करते हैं या फिर is am are was were का यूज करते हैं पैसिव बनाने के लिए वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ। जैसे कि जब भी वो गाती है तो उसकी तारीफ की जाती है, तो हम बोलते हैं सी गेट्स या इज, दोनों में से किसी का भी यूज कर ले। प्रेज्ड व्हेनेवर शी सिंग्स, जब भी वो गाती है उसकी तारीफ की जाती है। तो जो सबसे ज़्यादा यूज होता है स्पोकन में वो गेट्स का यूज करेंगे, ठीक है। और जो फॉर्मली लिखा जाता है रिटर्न में उस वहां पर हम इज का यूज कर सकते हैं पैसिव बनाने के लिए। लेकिन हम ये नहीं बोल सकते कि she becomes praised whenever she sings, तो हम Become का यूज नहीं कर सकते, गेट्स का यूज करते हैं हम पैसिव में, क्योंकि पैसिव बनाने के लिए हम Become का यूज नहीं करते हैं इस प्रकार से, is am are was were की जगह। ओके, उस गायक को पिछले साल यहाँ गाने के लिए आमंत्रित किया गया था, तो हम इसे बनाते हैं, पास्ट का पैसिव है, सिंपल पास्ट का। That singer was invited to sing here last year, ठीक है, हम इसे बना सकते हैं that singer got invited to sing here last year. तो यहाँ पर हम गॉट का यूज करें चाहे वॉज का यूज करें, दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। स्पोकन के लिए हम गॉट का यूज करते हैं और रिटर्न वगैरह के लिए हम वॉज का यूज करते हैं। हालांकि गॉट का भी यूज कर लेते हैं हम रिटर्न में भी। ओके, तो गॉट का बहुत ज़्यादा यूज होता है स्पोकन में। अब देखिए his bike, उसकी बाइक गेट्स या is washed once a week, उसकी बाइक एक हफ्ते में धुलती है, मतलब धोई जाती है। तो आप चाहे गेट्स का यूज करें चाहे इज का, दोनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। अगर फॉर्मली लिखना या बोलना है तो इज का यूज करेंगे, और अगर स्पोकन के लिए है जो सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है तो गेट्स का यूज करेंगे, ठीक है, पैसिव में। अब हम ये नहीं कह सकते his bike becomes washed a week, क्या उसकी बाइक बन जाती है, तो बिकम्स ये सेंस देता है, इसलिए हम ऐसा नहीं कह सकते। ओके, बिकम्स का यूज नहीं करेंगे पैसिव में इस सेंस में, ठीक है। अब देखिए he will be in the park after an hour, एक घंटे बाद वो पार्क में होगा। यहाँ पर स्टेट ऑफ बीइंग की बात हो रही है, ठीक है। वो कहाँ पर होगा? वो पार्क में होगा, वो पार्क में खड़ा होगा, ऐसे हम भविष्यवाणी कर रहे हैं एक घंटे बाद। वो एक घंटे के बाद पार्क में होगा, तो हम ये नहीं बोल सकते he will become in the park after an hour. Become का यूज तो कर ही नहीं सकते, क्या वो पार्क में बनेगा? तो Become का यूज यहां पर नहीं कर सकते, तो Be की जगह हम Become का यूज नहीं कर सकते, ठीक है। देखिए I stop writing because I got hungry, मैंने लिखना बंद कर दिया क्योंकि मुझे भूख लगी थी। नॉट फॉर फॉर्मल राइटिंग, मतलब कि ये स्पोकन में बोला जाता है, Get या गॉट का यूज हम स्पोकन में करते हैं। अगर हम बोले I stop writing because I was hungry, मैंने लिखना बंद कर दिया क्योंकि मैं भूखा था, तो हम इस प्रकार से बोल सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से भी बोल सकते हैं, लेकिन स्पोकन में सबसे ज्यादा बोला जाता है Get या गॉट का यूज स्पोकन में सबसे ज्यादा किया जाता है।
I stop writing because I got tired, मैंने लिखना बंद कर दिया क्योंकि मैं थक गया था। थक गया था मतलब कि पहले नहीं थका था लेकिन लिखते लिखते थक गया था, ठीक है, ऐसा सेंस है। I stopped writing because I was tired, मैंने लिखना बंद कर दिया क्योंकि मैं थका हुआ था। यहाँ थका हुआ था, ठीक है, ये सेंस है। यहाँ पर स्टेट में बदलाव हो रहा है कि पहले नहीं थका था, लिखने से पहले नहीं थका था, लेकिन मैं थक गया था। I stop writing, मैंने लिखना बंद कर दिया because I was tired, क्योंकि मैं थका हुआ था। इसका मतलब है कि मैं पहले भी थका हुआ था और लिखना बंद कर दिया क्योंकि मैं थका हुआ था, ठीक है, इस सेंस में। जबकि यहाँ पर गॉट टायर्ड का मतलब है कि मैं थक गया था लिखते हुए। अब देखिए उसकी बाइक नहीं धुली, his bike was not washed, इस प्रकार से बोल सकते हैं, और his bike didn't get washed, उसकी बाइक नहीं धुली। ये पैसिव का सेंटेंस है सिंपल पास्ट के। तो अब जब भी नेगेटिव सेंटेंस बनाएंगे तो आप डिडंट का यूज करेंगे, did not, उसके बाद Get लगाएंगे। अगर सिंपल प्रेजेंट टेंस के पैसिव की बात है तो डोंट का यूज करेंगे और उसके बाद Get लगाएंगे। आप ये नहीं कर सकते यहाँ पर कि his bike got not washed, तो ये वाक्य गलत हो जाएगा, ठीक है, अटपटा सा लगेगा। तो इसे आप कैसे बोलेंगे, डिडंट का यूज करके, ठीक है, डिडंट Get वॉश्ड। अब देखिए we will be hungry, हम हंग्री होंगे, यहाँ कोई चेंज नहीं है स्टेट में, ठीक है, हम हंग्री होंगे फ्यूचर में, हम ऐसा बता रहे हैं, ठीक है। We will become hungry, हम भूखे हो जाएंगे फ्यूचर में, तो चेंज इन स्टेट। Become का, Become का यूज क्या बता रहा है कि, कि अवस्था में बदलाव होगा। We will Get hungry, हम हंग्री होंगे। Get भी क्या बता रहा है, अवस्था में बदलाव होगा, लेकिन will be क्या बता रहा है कि कोई बदलाव नहीं होगा, ठीक है, हम सीधा भविष्यवाणी कर रहे हैं। अब देखिए be versus become, she is a dancer, वो एक डांसर है, यहाँ कोई बदलाव नहीं है, ठीक है। She will be an actor, वो एक एक्टर होगी, यहाँ कोई बदलाव नहीं है। She will become an actor, यहाँ पर बदलाव होगा क्योंकि Become का यूज किया कि वो एक एक्टर बनेगी, ठीक है, यहाँ पर वो एक्टर होगी और यहाँ पर वो एक्टर बनेगी, मतलब अभी वो एक्टर नहीं है लेकिन बनेगी, ठीक है, इस प्रकार से समझिए। अब हम यहाँ पर ये नहीं कह सकते कि she will Get an actor, क्योंकि हम एक noun का यूज नहीं करते हैं Get के साथ। कि आप कहें कि एन एक्टर का यूज कर ले Get के बाद, जैसे यहाँ पर Become के साथ हुआ है, नहीं, तो ऐसा नहीं कर सकते।
तो सभी कंडीशन आप लोगों को पता चल गई है कि कैसे हम यूज करते हैं Get, Become या Be का। ही वॉज अपसेट, वो अपसेट था, मतलब कि कोई बदलाव नहीं है, वो अपसेट था तो था। ही बिकेम अपसेट मतलब कि वो अपसेट हो गया था, पहले वो अपसेट नहीं था लेकिन बाद में हो गया था। ही गॉट अपसेट स्पोकन में चलता है Get या गॉट ज़्यादातर, ठीक है। और इसका भी मतलब सेम है बिकेम की तरह जब हम इसके साथ adjective रखते हैं। ही गॉट अपसेट मतलब वो उदास हो गया था। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। इस वीडियो में मैं एम करता हूँ सिर्फ 500 लाइक के। तो thanks for watching, take care, bye.